जितने घाट है उसको ठीक से सफाई करा दें, अगर ये करा देंगे तो मैं नतमस्तक हो जाऊंगा। तो मैं bjp वालों को यही कहना चाहूँगा कि जब एलजी आपका, होम मिनिस्टर आपका, तो आप पहले ही करवा लेते। वो मनोज तिवारी जी दिन में तो उन्होंने पट्टी बांधी, रात को अंगद का रोल कर रहे थे कूद कूद के।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण। छठ का त्यौहार आ रहा है। पूर्वांचलियों के इस मुख्य त्यौहार पर राजनीति हो रही है। जब हम bjp के लोगों से बात करते हैं तो वो एलजी का शुक्रिया अदा करते हैं कि सार्वजनिक छठ पूजा के लिए उन्होंने परमिशन दिलाई। जब aam admi party के लोगों से बात करते हैं तो मुख्यमंत्री केजरीवाल का धन्यवाद करते हैं। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ dwarka vidhansabha से विधायक विनय मिश्रा है। विनय मिश्रा जी, ऑब्वियसली आप कहेंगे कि केजरीवाल को श्रेय जाता है, लेकिन क्यों जाता है इसका लॉजिक भी आप बता दीजिएगा।
देखिए, लास्ट जो छठ ना होने का ऑर्डर तीन अक्टूबर को आया था। अगर bjp को कराना होता तो उसके बीच में बहुत बड़ा एक लंबा समय था और निश्चित तौर पर डीडीएमए के चेयरमैन एलजी साहब हैं, तो अगर इनको कराना होता तो पहले ही करा देते, इतना शोर शराबा करने की क्या ज़रूरत थी। और जब हो गया तब श्रेय लेने आ गए। तो मैं bjp वालों को यही कहना चाहूँगा कि जब एलजी आपका, होम मिनिस्टर आपका, तो आप पहले ही करवा लेते, लेकिन जब हो गया तो उसके बाद आप क्रेडिट लेने के लिए, हम तो यही कहेंगे ठीक है, छठ माँ से यही प्रार्थना करूँगा कि उनको भी सद्बुद्धि दे, और अगर क्रेडिट लेना ही है तो अब छठ आ गया है, घाटों की साफ़ सफाई ठीक से करा दे। MCD से यही कहूँगा, MCD में इनकी सरकार है, जितने घाट है उसको ठीक से सफाई करा दे। अगर ये करा देंगे तो मैं नतमस्तक हो जाऊँगा।
एसडीएमसी मेयर mukesh suryan ने कहा है कि 41 लाख का फंड पर 104 वार्ड्स में दिया जा रहा है और वो उससे ही रेनोवेशन होगा और जो MCD है उस पर साफ सफाई काम कर रही है। लाख 104 वार्ड्स के लिए
इकतालीस लाख की आप बात कर रहे हैं एक सौ चार वार्ड्स के लिए, लगभग चालीस हज़ार पर वार्ड मुझे लगता हुआ। मेरे मेरी विधानसभा में लगभग तीस घाट रजिस्टर्ड है। क्या ये पॉसिबिलिटी है कि तीस घाट पर उससे रेनोवेशन हो जाए? आप मैं आप मेरे साथ चलिए डाबड़ी chhath ghat में आपको दिखाता हूँ।
चार वार्ड्स हैं, आठ में तो होगा।
हाँ, अब देखिए ऐसा है ना, तो मैं यही तो कह रहा हूँ, सिर्फ राजनीति हो रही है। अगर करने का मन होता तो और थोड़ा सा फंड देना था। दूसरा, जो डेजिग्नेटेड साइट्स हैं उस पर आप छठ कराएं, साफ़ सफाई कराएं, जो पैसा है सही जगह इस्तेमाल हो, घपला ना हो। इनका रिकॉर्ड रहा है, चाहे चार लाख हो, चाहे चालीस लाख हो, चाहे चार हज़ार हो, घपले पे ज़्यादा ध्यान रहता है। मैं तो इनके निगम पार्षदों से भी कहूँगा कि छठ के नाम पे घपला ना करें, क्योंकि छठ माँ देख रही है और छठ माँ का जिस पे प्रकोप पड़ गया वो दोबारा कभी कुछ ज़िंदगी में बन नहीं पाता।
दोबारा जीत नहीं पाएगा।
हाँ, बन नहीं पाएगा ज़िंदगी में कुछ भी।
ठीक है, जिस तरह से आपने परमिशन की बात की विनय जी, उन्होंने कहा है कि जो है हमने केजरीवाल के घर का घेराव किया, प्रदर्शन किया और जो है मनोज तिवारी घायल हो गए, वो अस्पताल पहुंच गए। उसके बाद कहीं जाकर शर्म आई है delhi सरकार को और उसके बाद जो है परमिशन मिली है।
मैं तो इस नाटक पे पहले वो वो मनोज तिवारी जी दिन में तो उन्होंने पट्टी बांधी, रात को अंगद का रोल कर रहे थे कूद कूद के, तो ये कैसा चोट था। और दूसरा, आपको घेराव करने की ज़रूरत ही नहीं थी, आपके एलजी हैं। देखो, एलजी आपके, होम मिनिस्टर आपके, तो किस किस लिए मुख्यमंत्री घेराव कर रहे हो? ये तो आप शोर शराबा कर रहे हो। मैंने फिर यही कहा कि आपको कराना था तो एलजी साहब से पहले ही करा लेते। जब हो गया, जब डीडीएमए की मीटिंग में जब सीएम, डिप्टी सीएम ने जब इस बात को उठा दी, जब हेल्थ हेल्थ मिनिस्टर को चिट्ठी लिख दी डिप्टी सीएम साहब ने, उसके बाद जब सीएम साहब ने केजरीवाल केजरीवाल साहब ने जब एलजी साहब को चिट्ठी लिख के कहा कि आप डीडीएमए की मीटिंग बुलाओ, तो उसके बाद ये शोर शराबा क्यों? तो देखिए लाजमी है, आपके सामने है, बिल्कुल एकदम पारदर्शी तरीके से आपके सामने कैसे चिट्ठी लिखी गई, कैसे मीटिंग बुलाई गई और कैसे हुआ, तो ये आपके सामने है।
चिट्ठी तो प्रदर्शन के बाद लिखी है ना, पहले ही लिखनी चाहिए थी।
देखिए ऐसा होता है, सरकार, केजरीवाल साहब सरकार चला रहे हैं, सरकार सब चीज़ को एनालिसिस करके किया जाता है। देखो क्या है कि आज कोविड है, कुछ भी अच्छा होगा तो ये कहेंगे हमने कर दिया, कुछ ख़राब होगा तो कहेंगे सीएम ने करा दिया। तो एक सीएम जब एक संवैधानिक पद पे होता है तो बड़ी जिम्मेवारी वाले पद होता है और मैं बधाई दूंगा उनको कि बहुत सोच समझ के उन्होंने दिल्ली जैसे राज्य को चलाया और पूर्वांचल की भावनाओं को समझते उन्होंने ये फैसला लिया, तो उसके लिए मैं उनको बधाई दूंगा।
ठीक है। जमुना पर हज़ारों की संख्या में पूर्वांचली पहुंचते हैं, छठ मनाते हैं, लेकिन जमुना का पानी तो दूषित है। आप क्या सुझाव सरकार को देंगे कि वहाँ भी लोग अच्छे तरीके से इस त्यौहार को मना सकें?
मैं हरियाणा सरकार से ये मांग करना चाहूँगा कि पानी छोड़े, पहले भी छोड़ते रहिए लेकिन पिछले विगत दो वर्षों से पानी छोड़ने, मैं हरियाणा सरकार से मांग करना चाहूँगा कि उस पानी को छोड़े, वहाँ हरियाणा से पानी छोड़े ताकि ये जो पानी का बहाव बने और जो शुरुआती थोड़ा सा जो ठहरा हुआ पानी है ये आगे बढ़े।
इसके लिए कोई पत्र लिखा है मिनिस्टर ने हरियाणा सरकार को?
इसके लिए मैं मनीष जी से रिक्वेस्ट करूँगा, बात करूँगा। वैसे मनीष जी खुद समझदार हैं, उन्होंने खुद दौरे पे किया। और दूसरा एक चीज़ और भी दिक्कत आ रही है इस बार, एनजीटी का आदेश है कि छठ घाटों पे, यमुना के घाटों पे छठ नहीं होगा, उसमें भी हम लोग अभी कोशिश कर रहे हैं और हमने एलजी साहब को भी कहा है कि एलजी साहब इसको करा दें। और मैं तो bjp वालों से यही कहना चाहूँगा कि आप इतना छठ कराना चाहते हैं तो यमुना पे करवाइए।
ठीक है विनय जी, एक मैं चाहूँगा आप अपील लोगों से करें, सार्वजनिक छठ पूजा की अनुमति तो मिल गई लेकिन कोरोना खत्म नहीं हुआ है, कि किस तरह से कोरोना गाइडलाइंस का पालन करते हुए इस पर्व को मनाए लोग।
देखिए मैं सभी समितियों से यही आग्रह करूँगा कि जितनी कोशिश हो घर पे ही छठ पूजा करें। जब बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो, जब आपके पास जगह ना हो, तब chhath ghat पे जाएं। और अगर chhath ghat पे जाएं तो कोशिश करें जो व्रती है, जो पूजा कर रहे हैं और जो दौरा लेके जा रहे हैं, बस दो ही लोग जाएं, पूरा परिवार साथ में ना जाए ताकि chhath ghat पे भीड़ ना हो। और मैं सभी ऑर्गेनाइजर्स ऑर्गेनाइज़र से भी कहना चाहूँगा कि मास्क का, सैनिटाइज़र का जो है इंतज़ाम कर लें और कोशिश करें कि जितनी ज़्यादा सोशल डिस्टेंसिंग हो उसको फॉलो कराएं और घाटों पे सुरक्षा इंतज़ाम करें।
बहुत बहुत शुक्रिया कीमती समय देने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे मेरे साथ विनय मिश्रा जी, जिन्होंने छठ पूजा के ऊपर, उनकी तैयारियों के ऊपर, व्यवस्था के ऊपर हमसे बातचीत की। कैमरा जर्नलिस्ट नीरज के साथ Praveen, India time 24।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।